हेलो एवरीवन तो आज हम पढ़ेंगे Green's फंक्शन का सेकंड पार्ट। मैंने पिछली पार्ट में मतलब मेरी पिछली वीडियो में हमने Green's फंक्शन के स्टेप्स, उसकी प्रॉपर्टीज़ वगैरह देखी और एक एग्जाम्पल भी सॉल्व किया। उस एग्जाम्पल को जो मैंने जो सॉल्व किया वो मैंने जिस जो स्टेप्स आपको समझाए थे उन स्टेप्स के अकॉर्डिंग वो एग्जाम्पल सॉल्व किया था। लेकिन हमारे पास एक और मेथड है, क्योंकि कुछ एग्जाम्पल्स, कुछ न्यूमेरिकल्स जो आपके एग्जाम्स में आते हैं वो कई बार उस ईजी वाले स्टेप से नहीं हो पाते, उसके लिए हमें wronskian की हेल्प लेनी पड़ती है। ठीक है, तो हम सबसे पहले हम ये पढ़ेंगे कि wronskian होता क्या है। डिफरेंशियल इक्वेशन अगर हमारे पास कोई है तो हम उस, उस डिफरेंशियल इक्वेशन का wronskian कैसे निकाल सकते हैं। अब हमें ये पता है कि जब भी हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन होती है हम उसके सॉल्यूशंस निकाल लेते हैं। ठीक है, होमोजेनियस डिफरेंशियल, मैंने पिछली वीडियोस में बताया मैंने कि होमोजेनियस डिफरेंशियल इक्वेशन लिख के और फिर उसकी ऑक्सिलरी इक्वेशन लिख के हम कोई भी टू सॉल्यूशंस वहाँ से निकाल सकते हैं। ठीक है, तो हमने ये लेट कर लिया कि ये जो वाई वन एक्स है और जो वाई टू एक्स है, एक्स क्योंकि हम मतलब ये मान के चल रहे हैं कि वो एक्स का फंक्शन है, वो टी का भी हो सकता है, वो डिपेंड ऑन द क्वेश्चन. ठीक है, तो हमने ये दो सॉल्यूशंस ले लिए कि हमारे पास जो सेकंड ऑर्डर की लीनियर होमोजेनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है उसके हमारे पास ये दो सॉल्यूशंस हैं। ठीक है, और फिर हम उस डिफरेंशियल इक्वेशन का wronskian निकालना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, वो वाला जो दो सॉल्यूशंस हैं उसका पहला सॉल्यूशन यहाँ लिखा, मतलब मैंने उसको डिनोट किया वाई वन और वाई टू से, तो वाई वन एक्स यहाँ लिखा और वाई टू एक्स यहाँ लिखा, मतलब दोनों सॉल्यूशंस डिटर्मिनेंट के साइन पे यहाँ पे दोनों फर्स्ट रो पे ये दोनों लिख दिए। और जो सेकंड रो होगी उसमें हम लिखेंगे उसका डेरिवेटिव। ठीक है, तो जो भी हमारे पास फर्स्ट सोल्यूशन है उसका डेरिवेटिव यहाँ नीचे सेकंड रो में, और जो सेकंड सोल्यूशन था उसका डेरिवेटिव यहाँ सेकंड रो सेकंड कॉलम में। ठीक है, तो ये हमारे पास wronskian आ जाएगा। अगर वो दो सॉल्यूशंस हमारे पास इंडिपेंडेंट होंगे, इंडिपेंडेंट का मतलब कि मतलब कुछ ना कुछ अगर इंडिपेंडेंट होंगे तो इसका मतलब कि वो दो, दो जो हमारे पास wronskian है ये हमारे पास वैल्यू कुछ ना कुछ देगा। अगर वो डिपेंडेंट होंगे तो हमारे पास wronskian ही ज़ीरो आ जाएगा, तो वो बात ही ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, तो मतलब अगर हमारे पास wronskian है तो हम wronskian की वैल्यू मान लो ये हमारे पास wronskian की वैल्यू आ गई, उसको हमने पुट कर देना है इसके बराबर, that is A upon P X. ठीक है, ए यहाँ पे कोई भी कांस्टेंट है और पी एक्स हमने मेरे पिछले वीडियो में भी बताया था कि पी एक्स होता है coefficient of d square by d x square. ठीक है, जो भी हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन होगी उसका कोफिशिएंट ये इसका, ठीक है, d square by d x square का कोफिशिएंट। ठीक है, अब ये जो मैंने इक्वेशन लिखी है कि मैंने जो भी मेरे पास wronskian आना है उसको ए अपॉन पी एक्स के बराबर पुट करना है, इस इक्वेशन को हम बोलते हैं एबल्स फॉर्मूला।
तो मतलब जो हम ये मेथड अब जब हम सॉल्व करने जा रहे हैं हमने एबल्स फॉर्मूला के हेल्प से ही करना है। अब हमारे पास एबल्स फॉर्मूला की हेल्प से ए आ जाएगा, ठीक है, हम ए सॉल्व कर लेंगे यहाँ से इस इक्वेशन से। उसके बाद जो हमने पिछली वीडियो में एक एग्जाम्पल सॉल्व किया, उसमें हमने जो हमारा आंसर आया, अब इस वाले एग्जाम्पल में जो मैं अभी करने सॉल्व करने जा रही हूँ, सॉल्व करवा बताऊँगी, मतलब इस वाले एग्जाम्पल में जो आंसर आना है वो वो स्टेप से नहीं आना कि हमने जैसे लास्ट वीडियो में किया कि two solutions for different different parts हमने लिख देना है, फिर उसके बाद हमने कॉन्स्टेंट्स की हम वैल्यूज़ गेट कर सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सा अगर को, अगर हमारे पास कोई कॉम्प्लिकेटेड एग्जाम्पल है तो हम ऐसे सॉल्व नहीं कर पाएंगे। उसके लिए हमें ये फॉर्मूला लर्न करना पड़ेगा कि for x less than x naught हमारे पास ये वाला सोल्यूशन होगा। क्या होगा देखो कि वाई वन पहले एक्स पॉइंट पे और जो वाई टू है उसको हम उस वाले सोल्यूशन में हम एक्स की जगह क्या पुट करेंगे, एक्स not. मतलब जब हम फर्स्ट पार्ट लिख रहे हैं जिसमें एक्स एक्स not से कम है, ठीक है, लेफ्ट वाला पार्ट, तो उसमें हम सेकंड वाले पार्ट में एक्स not की वैल्यू लिखेंगे अपॉन ए। और जब जो पॉजिटिव वाला पार्ट होता है जो नीचे हम लिखते हैं, ठीक है, एक्स पॉजिटिव वाला पार्ट, उसमें हम लिखेंगे वाई वन एक्स ज़ीरो, मतलब ये जो एक्स ज़ीरो होगा वो हम वाई वन में पुट करेंगे और y two x as it is upon a, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, हम ए निकाल लेंगे इस wronskian, इस एबल्स फॉर्मूला वाली इक्वेशन से wronskian के बराबर पुट करके, और जब ए आ जाएगा तो हम ये वाले सोल्यूशन में पार्ट में पुट कर देंगे और हमारे पास ये आंसर हो जाएगा, फाइनल आंसर, ठीक है। तो ये भी बहुत ईजी है, बस जो हमने एग्जाम्पल अब देखना है थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है वो, तो उसको थोड़ा ध्यान से समझना। और उसके बाद जब ये पूरी वीडियो आप देख लोगे तो आपके लिए Green's फंक्शन, जो मेरी पार्ट वन वाली वीडियो है और ये जो Part-2 है, आपके लिए Green's फंक्शन बहुत ईजी होने वाला है, तो कीप वॉचिंग। तो ये मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, ठीक है। ये हमारे पास इक्वेशन दी है, एफ एक्स हमारे पास कोई भी फंक्शन है, हमें पता है एफ एक्स ज़ीरो तो होने नहीं वाला क्योंकि नॉन होमोजेनियस इक्वेशन कोई तो सॉल्व करने के काम आता है। तो हमें एफ एक्स गिवन है, ये नॉन ज़ीरो नॉन ज़ीरो है, और ये हमारे पास दो बाउंड्री कंडीशंस गिवन है, ठीक है। तो हम सबसे पहले हमारा फर्स्ट स्टेप तो वही है कि होमोजेनियस इक्वेशन लिखो, उससे ऑक्सिलरी इक्वेशन लिख के हमारे पास दो सोल्यूशंस आ जाएंगे, ठीक है। तो ये इक्वेशन लिखी आर एच एस को ज़ीरो के बराबर पुट करके, और डी बाई डी एक्स को हम एम कंसिडर करते हैं, यहाँ पे d square by d x square है तो एम स्क्वायर हो जाएगा, m square plus k square equal to zero. यहाँ से एम की वैल्यू आ गई प्लस माइनस आयोटा के। अब ये फिर से रूल है, लास्ट वाली वीडियो में जो मैंने एग्जाम्पल लिया था उसमें एम की वैल्यू ज़ीरो ज़ीरो आई थी, ठीक है। तो उसके लिए ये लिया था हमने कि जब रियल और इक्वल हो तो हमारे पास क्या सोल्यूशन होता है। यहाँ पे मेरे पास आई है कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, ठीक है। कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट मतलब अगर एक आयोटा है तो एक माइनस आयोटा है ना, एक आयोटा के और एक माइनस आयोटा के। तो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट के लिए हमारे पास जो सोल्यूशन होता है वो ये होता है e power alpha x a cos beta x plus b sine beta x. ये सोल्यूशन किसके लिए होता है, जब एम की वैल्यू ये हो, ठीक है, alpha plus minus beta x, मतलब ये कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट है ना कि एक हो गया ये और एक हो गया ये, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो ये चीज़ है ये alpha plus minus beta iota है, क्योंकि आयोटा होगा तभी कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट होगा ना, ठीक है? तो ये चीज़ है। अब यहाँ पे हमारे पास आयोटा का कोफिशिएंट बीटा की जगह पे क्वेश्चन में क्या है? के, ठीक है? तो ये जो पूरा जनरल सोल्यूशन है, इसमें अल्फ़ा तो है ही नहीं, क्योंकि जनरल सोल्यूशन मेरे पास हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, ज़ीरो प्लस आयोटा के और एंड ज़ीरो माइनस आयोटा के। तो यहाँ से अल्फ़ा है ज़ीरो, ठीक है, और बीटा है के। तो अगर मैं यहाँ पे पुट करूँगी वाई एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? E power zero x that is one, ठीक है, उसको तो हम फिर लिखेंगे ही नहीं। अगर मैं ई पावर ज़ीरो एक्स लिखना भी चाहूँ तो वन ही हो जाएगा। तो ए कॉस बीटा की जगह के एक्स आ जाएगा प्लस बी साइन बीटा की जगह के एक्स। तो ये हमने निकाल लिया सोल्यूशन, ठीक है। अब हमारे पास बाउंड्री कंडीशन गिवन है y of zero equal to zero, ये क्वेश्चन में हमें गिवन है। अब हम क्या करेंगे, जो भी हमारे पास सोल्यूशन आया उसमें x की वैल्यू ज़ीरो पुट कर देंगे और हमारे पास आंसर क्या आना चाहिए, ज़ीरो। तो ये हमें बाउंड्री कंडीशन गिवन है, इसको पुट कर देते हैं, ज़ीरो वाई एक्स की जगह zero equal to a as it is cos इस एक्स की जगह ज़ीरो और एक्स की जगह ज़ीरो दोनों जगह ज़ीरो पुट करा तो ए कॉस ज़ीरो वन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से ए इक्वल टू ज़ीरो आ जाएगा और ये तो पूरा ज़ीरो ही हो जाएगा। तो यहाँ से मेरे पास ए की वैल्यू क्या मिल गई मेरे को, ज़ीरो, ठीक है। अब तो मतलब ये वाली अगर ए की वैल्यू मैं बैक मेरे फ़र्स्ट सोल्यूशन में, क्योंकि इस वाले मेथड में हमें दो सोल्यूशन चाहिए, ठीक है, तो ये दो सोल्यूशन आने के लिए एक सोल्यूशन हमें मिल जाएगा। अगर मैं ये ए की वैल्यू यहाँ पे वापस पुट कर दूँ तो ये तो पूरा ख़त्म हो गया ज़ीरो, तो मेरे पास सिर्फ ये बचा। तो मेरे पास फर्स्ट सोल्यूशन आ गया बी साइन के एक्स, क्यों? क्योंकि ये ए की वैल्यू पुट इट बैक, ठीक है। मान लो अगर ये फर्स्ट इक्वेशन है तो put it back in first equation, ठीक है। तो अब अब नेक्स्ट बाउंड्री कंडीशन, मतलब फर्स्ट बाउंड्री कंडीशन से मेरे पास फर्स्ट सोल्यूशन आ गया वाई वन एक्स। दूसरा सोल्यूशन लाने के लिए हम सेकंड बाउंड्री कंडीशन यूज़ कर लेंगे। तो हमारे पास सेकंड बाउंड्री कंडीशन क्या गिवन थी, y L equal to zero, ठीक है। तो जहाँ जहाँ हमारे पास एक्स की वैल्यू है वहाँ पे हमने क्या पुट करना है, एल। तो a cos k L plus b sine k L equal to zero. तो यहाँ से प्लस उधर जाके माइनस में हो जाएगा और यहाँ से मैंने ए की वैल्यू निकाल ली। हम बी की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, दो कॉन्स्टेंट्स हैं, कोई भी एक कांस्टेंट की दूसरी कांस्टेंट की टर्म्स में हमने वैल्यू निकाल लेनी है। तो मैंने ए की वैल्यू यहाँ से निकाल ली है। अब मैं फिर से ये ए की वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन में जो मेरी मेन इक्वेशन है <clears throat> फर्स्ट में पुट कर देंगे तो मेरे पास सेकंड सोल्यूशन आ जाएगा और उसको मैंने नाम दे देना है वाई टू एक्स, ठीक है। तो अगर मैं वापस से ये ए की वैल्यू वन में पुट करूँगी तो मेरे पास क्या आएगा, वाई एक्स, मतलब अब यहाँ पे टू हो जाएगा क्योंकि ये सेकेंड सोल्यूशन है। और ए की जगह मैंने क्या पुट कर देना, ए की वैल्यू। मैंने क्या किया, पहले ये चीज़ लिख दी है b sine k x as it is यहाँ लिख दिया है, और ये जो ए है, ए की वैल्यू ये वाली पुट करके साथ में cos k x as it is, ठीक है। तो ये मेरे पास आ गया वाई टू एक्स, मतलब ये चीज़ एज इट इज़ लिख के दोबारा देख लीजिए। ये मैंने b sine k x positive वाला जो था वो मैंने पहले लिख लिया है और ए की वैल्यू ये वाली पुट करके साथ में कॉस के एक्स, ठीक है। तो मेरे पास अब ये वाई वन एक्स जो लेफ़्ट पार्ट के लिए था for x less than x naught और वाई टू एक्स मेरे पास ये दोनों सोल्यूशंस आ गए। ये आ गया फॉर राइट पार्ट के लिए और ये आ गया फॉर लेफ़्ट पार्ट के लिए, ठीक है? ये जो सेकंड सोल्यूशन है, इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। मतलब अगर ये हम इसका एलसीएम ले लें तो कॉस के एल ऊपर आ जाएगा डिनोमिनेटर में आ जाएगा कॉस के एल तो हम इसको एलसीएम लेके इसको सॉल्व करके जो मेरे पास फाइनल सेकंड सोल्यूशन बनेगा, वो होगा। तो ये देखो, ये मैंने एलसीएम लेकर जो लास्ट पार्ट आया सेकंड सोल्यूशन उसमें एलसीएम लेके ये मेरे पास लास्ट सोल्यूशन बन गया, ठीक है? अब जो कांस्टेंट से उसको बाहर ले लिया बी एज इट इज़ बाहर कॉस के एल डिनोमिनेटर में बाहर, और ये आपका बन रहा है फॉर्मूला ठीक है? Sine A cos B minus cos A sine B ये मेरे पास फॉर्मूला बन रहा है, और ये हो गया पॉजिटिव पार्ट के लिए, ठीक? और ये क्योंकि ये पूरा का पूरा ये कांस्टेंट ही है तो ये आ, साथ में कॉस के एल क्यों लिखना ईजी बनाने के लिए मैंने इस पूरे कांस्टेंट को कोई और कांस्टेंट बोल दिया दैट इज़ बी वन ठीक है? कुछ भी बोल सकते हैं साथ में ये ले, ले अगर लेके चलेंगे तो थोड़ा सा बस कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा और कुछ नहीं है तो उसको बी वन बोल दिया ठीक है? तो ये याद रखेंगे कि हमने इसको पूरे को बी वन पुट कर दिया कुछ भी कोई भी कांस्टेंट पुट कर सकते हो सी वन सी टू जो मर्जी। तो अब हमारे पास जो वाई टू एक्स है वो ये बन गया। इजी सा B one sine k x minus L तो एक वाई टू एक्स आ गया सिमिलरली वाई वन एक्स है, और हम wronskian में पुट कर देंगे फिर। wronskian का formula y one y two y one dash y two dash y one अभी हमने पीछे निकाला, ठीक है, उसका डेरिवेटिव साइन का कॉस के एक्स के बाहर तो ये आ गया वाई वन का डेरिवेटिव सिमिलरली वाई टू हमने अभी निकाला उसका डेरिवेटिव और हम फिर डिटर्मिनेंट सॉल्व कर देंगे this into this minus this into this ठीक है दिस माइनस दिस तो ये जो डिटर्मिनेंट सॉल्व करके मेरे पास वैल्यू आएगी, ये आ गई, और कॉमन आ रहा है के बी और B one K B B one दोनों कॉमन तीनों चीज़ें कॉमन आ रही है, वो मैंने बाहर लिख ली। और फिर से ये sine sine A cos B cos A sine B का फॉर्मूला बन रहा है, ठीक है, ये फॉर्मूला बन गया। और फिर अगर इसको हम सिंप्लीफाई कर देते हैं तो इस पूरे ब्रैकेट को सिंप्लीफाई करके मेरे पास बनता है के एल ठीक है। तो मतलब wronskian आ जाता है हमारे पास ये चीज़। अब उसके बाद क्या था कि जब हमारे पास wronskian आ जाएगा, हमने लिखना है एबल्स फॉर्मूला एबल्स फॉर्मूला का मतलब एबल्स फॉर्मूला में हम क्या करते हैं कि wronskian को हम पुट करते हैं ए बाई पी एक्स की जगह पे, ठीक है? मतलब हम wronskian को ए बाई पी एक्स के इक्वल पुट करते हैं। अब ये मेरे पास wronskian आया पड़ा है, ये लिखा A by P x P यहाँ पे वन है क्योंकि इसका जो कोफिशिएंट है वो वन था तो यहाँ से ए की वैल्यू आ गई ये, ठीक है? तो जब हमारे पास, क्योंकि मेन हमारा जो पर्पस था वो यही था, क्योंकि जब हमने सोल्यूशन में लास्ट वाले सोल्यूशन में पुट करना है, ये मैंने फिर से लिख दिया, ये जो एक फॉर्मूला है जिसकी हेल्प से हमने ग्रीन्स फ़ंक्शन मतलब ये सॉल्व करना है पूरा क्वेश्चन। तो ये लास्ट स्टेप यही है कि लेफ़्ट पार्ट के लिए हमने ये फॉर्मूला याद रखना है और पॉजिटिव पार्ट के लिए हमने ये फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है? तो इसमें जो मेन पर्पज़ हमारा था वो था ए निकालने का, है ना? तो ए कैसे निकाला था हमने? एबल्स फॉर्मूला से wronskian के बराबर पुट करके। अब हमारे पास ए आ चुका है तो बस कुछ भी नहीं करना। लास्ट जो मैंने अभी आर्टिकल में दिखाया था, मैंने माइनस यहाँ पे लिखा हुआ था, इसका मतलब ये वो माइनस का मतलब था कि वो दोनों के साथ है। अब मैंने वो वाला माइनस बाहर से हटा के इन दोनों के साथ लिख दिया है, ठीक है? तो मतलब अभी दोनों के साथ ही माइनस का फॉर्मूला माइनस मतलब आएगा, ठीक? अब बस हमने क्या करना है, वाई वन की वैल्यू पुट करनी है। वाई वन में एक्स ही लिखे रहने देना है और जो वाई टू होगा वहाँ पे एक्स की जगह क्या लिखना है, एक्स नॉट, ठीक है? तो बस, और ए की वैल्यू जो आई पड़ी है वो चीज़ यहाँ पे पुट कर देनी है। तो मतलब लेफ्ट वाला पार्ट मेरे पास सॉल्व होके आ गया। सेकेंड पार्ट के लिए फिर से वाई वन पुट करना है, उसमें एक्स की जगह क्या पुट करना है, एक्स नॉट, तो यहाँ पे एक्स नॉट और y two x as it is, a की वैल्यू एज it is, ठीक है। अब हमें दिख रहा है कि कुछ कॉन्स्टेंट्स ऊपर नीचे कट रहे हैं, तो मैं अगर फर्स्ट पार्ट चेक करूँ, फर्स्ट पार्ट में मेरे पास ये जो बी और ये जो बी वन है, दोनों न्यूमिनेटर में भी है डिनोमिनेटर में भी है, कैंसिल आउट हो गए, तो क्या बच गया, minus as it is sine k x sine k x naught minus L upon k sine k L. Similarly right part में भी बी बी वन कट रहे हैं, जो बचा sine k x naught sine k x minus L k sine k L, ये चीज़ बच गई। तो बस जो कॉन्स्टेंट है उसको ऊपर नीचे कट करके हमारे पास जो लास्ट में सोल्यूशन आया, ये लेफ्ट पार्ट के लिए अलग, राइट पार्ट के लिए अलग, तो ये हमारे पास आंसर आ गया। मतलब हमने क्या किया है कि ये जो लास्ट क्वेश्चन, ये जो एग्जाम्पल है, हमने इसको एबल्स फॉर्मूला से मतलब wronskian के थ्रू सॉल्व किया है, क्योंकि जो साइन कॉस वाले क्वेश्चन होते हैं इसको अगर आप सिंपल वाले मेथड से, जो मैंने लास्ट वीडियो में बताया, अगर हम उसको सिंपल वाले मेथड से करके देखते हैं, मेरा तो नहीं हुआ, बहुत बार मैंने ट्राई किया है, मतलब वो सिंपल वाले मेथड से वो अगर हम ए बी सी डी चार कॉन्स्टेंट्स लेकर आएंगे, अगर साइन कॉस की, अगर हमारे पास साइन कॉस की फॉर्म में आ रहा है सोल्यूशन, और उसको हम चार कॉन्स्टेंट्स जो पिछले वाले मैंने वीडियो में बताया, अगर वैसे करेंगे चार कॉन्स्टेंट्स लाके, तो वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड, बहुत लेंदी हो रहा है और आंसर भी मैच नहीं हो रहा है। तो इसके लिए फिर मैंने wronskian वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे मैं लेकर आई हूँ, तो आपको I hope कि ये ईजी लगा होगा। और है कुछ नहीं है, बस आपने ये मेन फॉर्मूला लर्न करना है और लेफ्ट पार्ट के लिए आपने पहला एक्स एज it is रखना है और सेकंड में एक्स not put करना है। ए तो दोनों के साथ कॉमन है, माइनस भी दोनों के साथ कॉमन है, वाई वन वाई टू भी दोनों के साथ कॉमन है, है ना। तो बस याद करना बहुत ईजी है। एक्स और एक्स नॉट हमने इंटरचेंज करने हैं, तो फर्स्ट में एक्स पहले लिखना है, फिर एक्स नॉट, और फिर इंटरचेंज करना है एक्स नॉट और एक्स, ठीक है। तो बस कुछ ज़्यादा खास है नहीं।
और एक ये एबल्स फॉर्मूला लर्न करना है। एबल्स फॉर्मूला में बस ये है कि wronskian को हमने ए बाय पी एक्स के बराबर पुट करना है। तो मतलब बस ये दो चीज़ें हैं एबल्स फॉर्मूला कि जो भी wronskian हमारे पास आएगा उसको ए बाय पी एक्स के बराबर पुट करना है, और लास्ट वाला जो हमने जो लास्ट में जब ए हम गेट कर लेंगे तो हमने वो कहाँ पुट करना है। तो बस ये चीज़ें दो मेन चीज़ें याद रखनी है। तो अब तो Green's फंक्शन का कोई भी क्वेश्चन आ जाए, कॉम्प्लिकेटेड से कॉम्प्लिकेटेड, ईजी से ईजी, आप दोनों ही क्वेश्चंस बड़े आराम से सॉल्व कर सकते हैं। अगर इजी क्वेश्चन होगा जिसमें कॉस साइन नहीं है, सिंपल वाला है, जैसे कोई भी कांस्टेंट इस तरीके से ए एक्स प्लस बी वाले, अगर ऐसे हमारे पास कोई सोल्यूशन आया उसको तो हम वैसे ही कर लेंगे जो मैंने फर्स्ट वीडियो में आपको स्टेप्स बताए हैं, बहुत ईजिली उसका आंसर मैंने करके बताया आपको, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। और अगर हमारे पास साइन कॉस वाला कोई लंबा सोल्यूशन बनता है उसको हम ये फॉर्मूला बस अगर हमें याद होगा तो हम आराम से अब कोई भी Green's फंक्शन, Green's फंक्शन का कोई भी क्वेश्चन आए हम उसको बहुत आराम से सॉल्व कर सकते हैं। सो I hope कि आपको Green's फंक्शन अब आगे से कभी भी डिफिकल्ट नहीं लगेगा, क्योंकि मेरे को ये टॉपिक बहुत डिफिकल्ट लगता था जब मैं पढ़ती थी। तो thank you for watching this video. अगर कोई भी आपको कमेंट्स में अगर कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। Thank you so much.